एक इंटरेस्टिंग ट्रेंड यहाँ पर दिख रहा है। स्मॉल और Midcap कंपनियों में FPIs ने अपनी हिस्सेदारी बढ़ाई है और जो स्टेक बढ़ा है उस वो उसका जो प्रतिशत रहा है काफ़ी बड़ी होल्डिंग यहाँ पर बढ़ते हुए दिखाई दी है FPIs की तरफ से। अगर पिछले क्वार्टर में कंपेयर करें तो हम इनमें कुछ कंपनियों की सूची भी आपके सामने रखेंगे, लेकिन ज़्यादातर इसमें जो Smallcap और Midcap कंपनियां हैं वो यहाँ पर देखने को मिल रही हैं। एफ वाई ट्वेंटी फोर में ही एफ पी आई निवेश का करीब पैंतीस परसेंट हिस्सा B S E small cap index की टॉप हंड्रेड कंपनियों में आया था और ये ट्रेंड अभी भी चालू है और अभी भी कुछ कंपनियों में जो विदेशी निवेशक हैं वो काफ़ी बुलिश दिखाई दे रहे हैं। जैसे कि टेक्नो इलेक्ट्रिक जैसे कंपनी की बात करें तो इस कंपनी में एफ पी आई पिछले बारह क्वार्टर से हिस्सेदारी बढ़ा रहे हैं। इसी सूची में आगे है होनासा कंज्यूमर जो कि मामाअर्थ की पेरेंट कंपनी है। नाइनटीन पॉइंट थ्री टू परसेंट हिस्सा है सितंबर तिमाही में, जो कि जून में तेरह पॉइंट नौ परसेंट के आसपास था। हेरिटेज फूड भी यहाँ पर FPIs की हिस्सेदारी तीन परसेंट से बढ़कर आठ परसेंट हो चुकी है। जीनस पावर इंफ्रा में दो परसेंट थी हिस्सेदारी, वो बढ़कर सात परसेंट हो चुकी है। Sansera engineering, electronic smart, Kalyan jewellers और अरविंद फैशन जैसे स्टॉक्स में भी ऐसा ही कुछ ट्रेंड हमने देखा। यही नहीं, ये जो विदेशी निवेशक इन कंपनियों में बुलिश हो रहे हैं, हम इसका एक असर स्टॉक प्राइस पर भी देख रहे हैं। टेक्नो इलेक्ट्रिक देखिए पिछले छः महीने में एक सौ पाँच परसेंट की तेजी स्टॉक दिखा चुका है। हेरिटेज फूड्स एक सौ बारह परसेंट, उसके अलावा सनसेरा इंजीनियरिंग बावन परसेंट की तेजी स्टॉक दिखा चुका है। कल्याण ज्वेलर्स में अस्सी परसेंट की तेजी, अरविंद फैशन करीब तिरालीस परसेंट की तेजी यहां पर भी देखने को मिली है। तो एफ पी आई भी बुलिश हैं, Stock Performance में भी हमने तेजी देखी होगी। अब देखना होगा कि यहां से इन कंपनियों की चाल कैसी रहती है, लेकिन फिलहाल विदेशी निवेशक तो काफ़ी पॉजिटिव नजर आ रहे हैं इन कंपनियों पर, क्योंकि ये सिर्फ इस क्वार्टर का ट्रेंड नहीं है, पिछले काफ़ी क्वार्टर से यहाँ पर ये हिस्सेदारी बढ़ते हुए दिखाई दे रही है।